हेलो एरिवन माई नेम है जनुप सिंग और आप देख रहें CNC Tech Skill Channel दोस्त आज भी हम टूल लाइफ पर बात करेंगे जो टूल लाइफ पर बात करेंगे विध ड्राइंग यानि कोई सा हमें ड्राइंग मिल जाए और उसमें M6 का टेप हो या 5.5 के ड्रील हो अगर हमें ड्रील टूल मिल जाए तो इसकी लाइफ कैसे डिसाइड करेंगे आज उसी कूपर टोपिक है विध एक जानपोल आपको मैं समझाओंगा विडियो आप step to step देखिए ठीक तो चलिए मैं आपको फिले ड्राइंग दिखाता हूँ दिखें जैसे हमारे पास एक मोडल है ठीक यह एक मोडल है हमें एक बियंसी का का कि ड्रील चाहिए और टेप चाहिए तो suppose डेट मालोगी इसमें हमें अभी ड्रील हुआ है अगर मुझे टेप बिक करना हो तो उसका भी लाइफ कैसे निकालेंगे तो मैं आपको example से समझाओंगा तो ये देखिए एक plate है ये turning वाले जानते होंगे flange plate है ठेक है दोस्त तो ये flange plate है और इसकी हमें एक drill है 10 का, suppose that मालो 10 का drill है उसकी life कितनी आएगी अगर इस पे हम चला रहे हैं तो ये कितने पार्ड बाद drill खराब हो सकता है अगर इसमें M12 का taping कर रहे है तो कितने बाद कितने टैमस बाद खराब हो सकती, कितने पार्ड बाद खराब हो सकती है, तो ये मेरी topic है चले मैं आपको 20 star से समझाते हैं, ठीक है दोस्त तो ये हमारी topic है, देखिए हम ये BMC हो या HMC हो दोनों machine में common tool life होता है इसमें कोई difference मत समझेगा ठीक है दोस्त इसके बाद आप कोई सा tool हो bracing tool हो और insetter tool हो या drill हो तो हरे tool का अपना एक customer होता है, वो हमें life देता है कि ये drill है या ये हमारा insert है ये इतनी meter चलेगा suppose that मैं आगे आपको समझाऊंगा चलेए, चलते हैं देखिए ये drill है drill है, हमने हमको customer दिया कि एक drill है जो की 400 meter इसकी life है suppose that कोई से एक drill लेलू मैं तो बहुत सारे लगा दिया है तो उसके कोई mind नहीं है बड़ ये है कि अगर कोई एक drill है उसका जो life है वो 400 meter है अब 400 meter था हमें दे दिया अब हमें कैसे पता करेंगे कि कोई एक part है देखिए हर एक part में ये नहीं कह सकते है कि ये 4 का drill है या 10 का drill है तो इसकी life 1000 आईगी वो depend करता है कि उसकी machine कितनी है वो drill कितने travel कर रहा है एक part में कितने हो ले कभी-कभी आप देखते हैं कि एक part में उसी tool का life 10,000 होता है दूसरे part में उसी tool का life 1000 होता है इसका depend होता है कि ये tool कितने बार चल रहा है तो चले आगे विस्तार से ही समझेंगे देखिए एक हमार पास step है इसका customer ने life दिया एक सो पचास ठीक है दोस्त तो ये डेट सो का मीटर चलेगा इसका tool life है तो हम अपने part की coding कैसे calculate करेंगे कि हम ये कितने चलेगा तो चले श्टार्ट करते हैं देखिए हमारे पास ये ड्राइंग है जो आपको मैंने अभी 3D model दिखाया था उसी का ये ड्राइंग है और ये ड्राइंग में क्या है कि 12 hole हो रहे है अब 12 का डावा है drilling का और इसका पूरा जो विर्थ है जो depth है वी से में और ये सारी taper हो रहा है तो इसमें चेंफर भी लग रहा है तो आप चेंफर का भी निकाल सकते हैं कितनी हाईगी तो चलिए हम आपको समझाते है जैसे drill है देखिए ये drill है drill के जो टू लाइप में दिया गया है वो 400 मिटर दी गई है और drilling depth हमारा पार्ड में है 20 mm ये 20 mm हमारा लाइप है और number of hole कितने है तो इसमें 12 hole है आप count किजिएगा एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, सार्थ, आठ, आठ, नो, दस, इगार, बारह राइट बारह hole है बारह hole है और ये इसका depth कितना है total depth हमें निकालना है तो बारह से piece में multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा 240 उके उसके बाद हमें 2 life दिया है कितना 400 मिटर ठीके दोस्त convert करेंगे mm में तो आप जानते ही है 1000 सब गुना करेंगे तो ये हमारा 400,00,00,00,00 बन जाएगा उसके बाद हम जब इससे 4,00,00,00,00,00 ये जो हमें चल राह से divide करेंगे तो हमारा exact tool life निकल जाएगा दोस्त तो यह हमारा कितना 파्ट में चलेगा कितने 파्ट बाद यह वीए हो जाएगा 1664 पार्ट बनाने के बाद यह टूल वीए राओट हो जाएगी तो यह हमारा एक ड्रिल का कल्कुलेशन है टिकी दोस्त इसी पर का टेप का भी कर लोएगे जैसे टेपिंग है इसका जो टू लाइट दे रखा है 250 करते है, 250 दे रखा है, 250 मिटर है, और टैपिंग डे रखा है, 20 में, और ये टोटल होल हमारे 12 है, तो टोटल डैप्थ इसमें भी इतना ही आएगा दोस्त, उसके बाद इसका जो life दे रखा है इतना मिटर गे convert किया हमने तो यह हमारा 2,50,000 mm हो गया इसको मैं divide करूँगा तो इतना tool life आ जाएगा तो हम इसी परकार से किसी भी tool के दोस्त किसी भी tool का हम अगर निकालें तो हम easily निकाल सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है हम easily किसी भी tool का life निकालना हो आप निकाल सकते हैं और वीडियो कैसे लगी बताना मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद